नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका टॉप ट्रेंडिंग जीके में और आज हम RRB NTPC मैज सीरीज में 27 मार्ज 2021 का सिफ्ट 1 और सिफ्ट 2 के जो पेपर है उनके इंपोर्टेंट मैज के सवालों को डिसकस करने वाले हैं तो आज का पेपर स्टार्ट करते हैं और सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने को मैक्जिमम 39 रुपे का और डिसकांट मिनने वाला तो इस अपोर्चुनिटी को जरूर ग्रेब करना चाहिए आप रेलवे की तयारी करते हो बैंकिंग की ससी के यूपी ससी के जितने भी स्टेट और सेंटर गवर्मेंट एक्जाम में एक की पास में सारे एक्जाम के मॉक टेस्ट अटेम्ट कीजिगा जो से हम एक्जाम पैटन और डेस्पोर्ट पर आधरीत रहते हैं ज्यादा जानकार के लिए लिंक डेस्क्रिप्स में टेस्टुक एप और वेबसाइट दोनों पर यह आप टीटीजी को पर यूपन को यूज करते हुए होली के आउसर पर इस भी दो रुखा तो यह चार हो गया और दो का स्क्वेर करोगे तो वह भी चार हो जाएगा तो यह हमारा सैटिस्फाइब कर रहा है इसी परकार से यह भी सैटिस्फाइब कर रहा है यह भी सैटिस्फाइब कर रहा है तो यह मान हम यहाँ पर रख सकते हैं जब आप मान रख ठीक है, second method की बात करते हैं, क्या करना पड़ेगा आपको, जो आपको equation दे रखिया है, उसको उपर और नीचे x से multiply करना है आपको, x से, y से, z से, तो जैसे x, यह आपका x square प्लस x हो चुगा है, यहाँ, x square प्लस x, पटे x square प्लस x, जो उपर नीचे x से किया, दूसरे पद को मैंने उपर नीचे y से किया, तो y, y square प्लस y हो जाएगा, तीसरे को z से किया, तो z square प्लस z हो गया, अब देखो x square, y square और z square का मान हमारे पास है, पहले से, हम वो मान रख सकते हैं, यह आपका y plus z plus x हो गया है, यहाँ y बटे x plus y plus z, इसी प्रकार से z के नीचे भी आजाएगा, x plus y plus z, तो तीनों के तीनों सेम हो गए हैं नीचे, इनका जो आप LCM लोगे, तो आपका यही LCM आजाएगा, x plus y plus z आजाएगा, और उपर आपका x plus y plus z जुड़ जाएगे आपस में, और यह के दोनों आपस में कटने के बाद में 1 के बरावर आजाएगा, option number 4 हो जाएगा, इस प्रकार से, सवाल number 17, निम्ण में से कौन सी एक एपरी में, परी में संख्या है, कौन सी संख्या परी में संख्या है, अब देखो, अंडूट 2, अंडूट 3, अंडूट 5, यह क्या होते ह हैं, इस भी संख्या में होंगे, वो संख्या एपरी में होगी, क्योंकि इनका मान क्या है, रुकता नहीं है, आता रहता है, जैसे 3 की बात करते है, 1.732, इसके बाद में भी आगे, आगे आता रहेगा, तो हम इसको भिन के रूप में लिग सकते, तो हम कहेंगे, यह हमारी आपकी आपरीये संख्या है। तो देखो यहां पर आपको मिल रहा है तो यह की एपरीय संख्या होग़ी। यहां पर अंडूर 5 बाकी दो को भी हमें करना एक ह Upper लूइं करना है। लेकिन इसका सबसे पहले हमें Square खोलना पड़ेगा। उसके बाद में हम बता सकते हैं यदि अंडूट गायब हो गया तो हम कहेंगे कि वह परिमेंसंख्या यदि नहीं गायब हुआ तो वह परिमेंसंख्या है तो देखो सबसे पहले option number 4 लेते हैं उसकी बात करते हैं इसका मान रखो आप square करोगे तो क्या हो जाएगा यहां से आपका साथ और इतना आ जाएगा अब देखो अंडूट 10 आ चुका है इसके अंदर पांच होता है तो यहां से अंडूट नहीं हटा है तो हम कह सकते हैं कि यह हमारी क्या है एपरिमेंसंख्या है तो यह भी हमारा option कट चुका है अब हमारे पास बचा है option नमबर दो इसकी बात कर लेते हैं इसका स्कुएर को लोगे टू आ जाएगा वन बटे यट आ जाएगा और उसके बाद में टू अन्डूट टू और नीचे आपका अंडूट डेट आ जाएगा यह क्या रहा है पीवटे क्यू रूट में कोई अंडूट नहीं दिखाई दे रहा है आपको तो यह हमारी एक परिमेश संख्या हो गई है option number 2 सवाल नमबर 20 की बात करें आमों की मुल्य में 10% की कमी होती है एक वेक्टी 2250 रुपए पहले खर्च करता था 2250 अभी खर्च कर रहा है वो तो पहले की तुलना में अब कितने आम अधिकार है मुल्य कम होने की वज़े से 10 आम अधिक खरीद पा रहा है वो तो मुल्ले में कमी के पश्चात परती दर्जन मुल्ले बताना है आपको कि 12 आम का मुल्ले कितना है ये बताना है हमें तो 10% को मैं क्या लिख सकता हूँ एक बटे 10 भिन के रुख में तो मैं कहूंगा कि जो 10 रुपय था अब वो 9 का हो गया है क्वांटिटी की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा 9 से उल्टा लिख दो आप 9 से 10 यानि कि 9 पर एक बढ़कर आप 10 हो गई है क्वांटिटी की बात यह हो गई है तो देखो एक के वेल्यू कितना अधिक आम आ रहा है आपके पास पहले के भी आम आ चुके अब भी आम आ चुके पहले 90 आम आ रहे थे अब 100 आम आ रहे उसने बाद का पूछा गया है तो देखो टोटल वो रुपय खरच करता है इतनी और उसके अंदर उसके आम आते हैं 100 तो सब्सक्सें डिवाइट कर दोगे तो प Alberta आम की किमत आ जाएगी परती आम कीमत कीमत कितना आएगा यहां 22.5 आजाएगगा यहां करोगे अफसे 152 जीडव ऑगे तो कितना जाएगा 270 रुपया 12 आम का मुल्य आ चुका है option number 1 हो गया है पहले वाला पूछते तो हम 90 आम को divide करते सवाल number 29 की बात करें A जितना कारे 2 दिन में पूरा कर सकता है B उतना कारे 3 दिन में पूरा कर सकता है B जितना कारे 4 दिन में पूरा करता है C उतना कारे 5 दिन में पूरा कर सकता है A अकेले किसी काम को 22 दिन में पूरा कर सकता है तो ABC मिलकर आपस में उस काम को कितने दिन में पूरा कर देंगे ये पूछा गया तो देखो ABC तीनों का एक अनुपात बनाने कोशिश करेंगे आप जानते हो कि जो दिनों का अनुपात होता है शम्ता का अनुपात उसका उल्टा होता है तो वो कह रहा है कि दिनों का अनुपात क्या हो गया है दो अनुपात तीन यह जितना काम दो दिन में करता है बी उतना काम तीन दिन में करता है तो शम्ता की बात कर रहे हैं, तो कि शम्ता से calculate करना ज्यादा असान है दिनों की वजये, तो मैं शम्ता का अनुपात बनाने कोशिश कर रहा हूं, तीनों का एक, दिनों का अनुपात, दो अनुपात, तीन है, तो शम्ता का क्या हो जाएगा, तीन अनुपात, तो हो जाएगा इस प्रकार से, शंता का मतलब, उनकी efficiency, एक दिन का काम, अब B और C का, दिनों का अनपात क्या है, B जितना काम 4 दिन में करता है, C उतना 5 दिन में करता है, तो efficiency का अनपात उल्टा हो जाएगा, 5 अनपात, 4 हो जाएगा इस प्रकार से, अब आप इस प्रकार से इनको multiply कर सकते ह तो 15 आगया यह आपका 10 आ गया है और यह आपका 8 आगया है यह शंता कई अन्पाथ एक अन्पाथ बन गया है तीनों का अब देखो, total work कैसे निकाल सकते हैं एक अधिया गया हमें total काम 22 दिन में complete कर सकता है तो हम कहेंबे कि total काम एक दिन में 15 काम करता है तो 22 दिन में कितना काम कर देगा पूरा काम कर देगा तो 15 x 22 यह हमारे पास टोटल काम आ गए अब हमें निकालना है A प्लस B प्लस C का समय निकालना है कैसे निकालोगे टोटल वर्क बटे A प्लस B प्लस C की efficiency या शमता इस प्रकार से कह दो टोटल वर्क कितना है 15 x 22 है और समता कितनी है तीनों को जोड़ लो यह 15 बनाता है यह 10 बनाता है यह 8 बनाता है टोटल 33 हो गया 33 से यह दिया आप इसको काटोगे तो यह आप का आ जाएगा 2 आ जाएगा 3 आ जाएगा 3 से काटोगे तो 5 आ जाएगा, यानि कि 10 दिन आ गए हैं, कितने दिन आ गए, 10 दिन आ गए, option number कौन सा हो गया, 4 हो गया, सवाल number 32, PA का भाज्य संक्या है, और यह Q स्क्वेर को विभाजित करती है, तो अभाज्य संक्या है, वो होती है, जिसमें या तो खुद का भाग जाता है, या 1 का जा होता है, और P इन में से, किस से अनिवारी रूप से, तो P इन में से, किसे अनिवारी रूप से विभाजित नहीं करेगा, यानि कि कौन सा ऐसा option है, जो P से विभाजित नहीं होगा, यह बताना है हमें, अब देखो, आप इस प्रकार से समझो, अभाज्य संक्या में क्या है क केवल खुद का भाग जाएगा और किसी का भाग नहीं जाएगा तो मैंने मान लिया कि P माना कि P की value 3 है P मान लिया 3 है ठीक है एक अभाज्य संख्या ले लिए अब Q square में इसका भाग जा रहा है Q square इससे भी भाजित हो रही है तो मान लेते हैं कुछ ऐसा मान कि एक तो square है वो कभी भी अभाज्य संख्या है किसी का square नहीं होती है कभी भी जो अभाज्य संख्या है कोई भी अभाज्य संख्या square नहीं है ठीक है तो Q square यदि 3 से विवाजित हो रहा है तो हम या तो 81 मान सकते हैं यानि कि 9 हो जाएगा और देखो Q2 3 से विभाजित है तो हम कह सकते हैं P से विभाजित होगा अब यहाँ पर 9 3 से विभाजित होगा तो हम कह सकते हैं Q भी विभाजित होगा तो जहां पर भी आपको Q मिल रहा है वह आपका P से विभाजित होगा ठीक है जहां पर भी 9 है वह 3 स तो Q इसका मतलब हमारा P से भी भाजित है तो देखो पहले option में भाग जाएगा option no.3 में भाग जाएगा । जहीं कि Q में भाग जा रहा है तो 3 Q में क्यों नहीं जाएगा जाएगा P का भाग इसी प्रकार से 2 Q में भी जाएगा option no.4 में भी जाएगा लेकिन यदि आप 9 में एक जोड दो यानि कि क्यों हमारा 9 था 9 में जोड दिया तो यह आपका 10 बन गया तो 10 में 3 का भाग अनिवार्य रूप से नहीं जाएगा कभी जा सकता ऐसा कभी नहीं जा सकता अलग-अलग condition पर है तो अनिवार्य रूप कौन सा हो गया option number आपका right option आपका option number 2 हो गया है इस पकार से सवाल number 37 की बात करें मान लीजिए कि किसी rail mark पर telegraph के खंबे एक दूसरे से 50 मेटर की दूरी पर है तो इस question का concept क्या होता है जो इनके बीच में मान लिया कि 4 खंबे है चार खंबों के बीच की दूरी कितनी है तीन दूरियां हो जाएगी एक दूरी दो दूरी और तीन दूरी खंबे कितने है चार है तो यह आपको ध्यान रखना है मिसा कि दूरियां एक कम होगी खंबे एक ज्यादा होंगे बस यह concept है इसका बाकिये कुछ नहीं है इस question के अंदर तो देखो वह क्या कह रहाएगे मान लिजी कि रेल टेलिक्राफ के खंबे एक दूसरे से 50 मिटर की दूरी परस्थित है 45 किलो मीटर परती घंटे की चाल से चल रही एक रेल गाड़ी चार घंटे में कितने खंबों को पार करेगी तो देखो यहां से 45 किलो मेटर चाल है ट्रेन की चार घंटे यदि वो चलती है तो कितना cover कर लेगी तो हम कहेंगे 45 into 4 तो यह आप 180 km दूरी cover कर लेगी कितने दूरी cover कर लेगी 180 km दूरी cover कर लेगी यदि इसको meter में change करते है तो यह आपका कितना आ जाएगा 1000 से multiply और कर दोगे तो 30 और लग जाएगी यह आपका meter में आ गया है क्योंकि यहाँ पर जो टेलिग्राफ के खंबो की बीच की दूरी है वो हमें meter में दी गई इसलिए हमने इसको भी meter में change कर लिया है यह आपकी total दूरी आ गई है अब देखो दो खंबो की बीच की दूरी कितनी देर की है 50 total दूरी है हमारे पास इतनी तो आप बीच की दूरियां परतेक दूरी नंबर आफ नंबर आफ दूरी कितनी संख्याएं है चोटी चोटी यह दूरियां बराबर जो दूरिया है 50 मेंटर की उनकी कितनी संख्या है वो हम निकाल सकते हैं तो इस प्रकार से यह आपका चुका है टोटल दूरी इसको 50 से आपको डिवाइड करना है डिवाइड करोगी सबसे पहले तो इतनी 50-50 मिटर की दूरियां है अब खंबो की संख्या इससे एक अधिक होगी तो खंबो की संख्या क्या हो जाएगी एक अधिक होगी तो यह आपका आ गया है 36-0-1 ऑप्शन नमबर कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नमबर 3 हो जाएगा सवाल नमबर 38 एक रुपए में 32 की दर से रबड पैड बेचने पर किसी व्यक्ति को 40% की हानी होती है 20% का लाभ प्राप्ट करने के लिए उसे एक रुपए में कितने रबड बेचने पढ़ेंगे तो देखो एक रुपए में 32 रबडबेंड बेचता है वो ठीक है और 40% की हानी होती है तो एक रबडबेंड का कीमत निकाल लेते हैं एक 45 रुपए 1 रबडबेंड की कीमत आचुकि आपके पास एक रुपए को हमने 32 से डिवाइड कर दία है क्योंकि एक रुपए32 रबडबैंड की कीमत 1 रबडबड 25 हो गई है कि सी इतने में बेचता होई एक 45 बैण को पर बेचा है, तो यह किस की कीमत आ चुकिये, 60% की आ चुकिये तो हम कहेंगे, कि यह जो कीमत है, एक rubber band की कीमत तो इतनी है, अब यह किस की कीमत है, 60 की, 60% की value है यह, तो 60 से divide कर दिया इसको, और हमें किसके निकालनी है, 120% की, 120 से multiply कर दिया, तो इस प्रकार से, अब जो एक रुपए में जब 20% का लाब प्राप्ट करता है, जब एक rubber की कीमत आ जाएगी, हमारे पास, यहां से आप काटोगे, तो यह दो आ जाएगा, और यह आपका एक बटे 16 आ जाएगा, यह आपका एक rubber की कीमत आ चुकी है, जब आपको 20% का लाब होता है, यह आ गया कौन सा हो जाएगा, option number 3 हो जाएगा, सवाल number 41, एक्स बराबर यह दे रखे, आपको एक्स का मान निकालना है, सरल करना है इसको, कैसे निकालोगी, यहां पर अंडूट दे रखा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों साइड स्क्वेर करना पड़ेगा, लेप्ट साइ कितना हो जाएगा, वन प्लस अंडूट 3 भाई 2, यानि कि अंडूट हट चुका है पहले पर से, दूसरे का भी इसी प्रकार से, वन माइनस अंडूट 3 भाई 2, यह भी हट चुका पर, फिर क्या आएगा, 2 इंटू, अंडूट, पहली वाली संक्या, वन प्लस अंडूट 3 2 और 1 माइनस अंडूट 3 भाई 2, यह आपकी संक्या आ गई है, खोड़ा सा और सॉल करते हैं इसको, यहां तो एक स्क्वेर का एक स्क्वेर है, अब यह देखो आपका, 1 अंडूट 3 भाई 2 हो जाएगा, यह 1 माइनस अंडूट 3 भाई 2 हो जाएगा, प्लस यहां 2 है, अब a प्लस भी यह a माइनस भी तो 1 माइनस 3 भाई 4 हो जाएगा यह, a स्क्वेर माइनस भी स्क्वेर से, x स्क्वेर, 1 आ जाए, 1 और 1, यह देखो 1 और 1, 2 हो जाएगी, यह तो जुड़ गए, और यह आपस में क्या है, कट गए, ठीक है, गट गए यह आपस में, बचा गया यहाँ पर 2 है, अंडूट सॉल्ब किया सबसे पहले, तो यहाँ से 1 बटे 2 आएगा, 2 से 2 कट जाएगा, तो 1 आ जाएगा, यह दो प्लस 1 बराबर आपका 3 मान आया है, किसका x स्क्वेर कमान 3 आया है, तो x कमान कितना हो जाएगा, x कमान हमारा हो जाएगा, अंडूट ले लो दोनों साइड राइट साइड में रूप त्री आ जाएगा ऑप्शन नमबर आपका कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नमबर आपका तीन हो जाएगा यह हमारा आंसर हो चुका है आगे बात करते हैं सवाल नमबर 47 की दिए गया आंकडो को आरोई करम में व्यविस्तित किया गया है आंकडो की मादिका 63 है एक्स का मान हमिक्यात करना है देखो संख्या लाइन से है टोटल नमबर आप संख्याओं को आप गिन लो पहले कितनी संख्या है एक दो तीन एक दो और एक दस टोटल दस संख्याओं है जब संख्याओं सम हो तो जो मद्य की दो संख्याओं है उनको जोड कर आप क्या करोगे दो से भाग देदोगे तो वो आपकी मादिका आ जाती है यानि कि बीच वाली संख्या एक तो एक्स थी एक एक्स प्लस टू थी इनको दो से और रिखाया ईनी कि X 2X ऊपर जोड़ा तो 2X 6 हो गया तो कितना हो जाएगा 126 ओगया तो 2X कमान यहां से कितना अजाएगा 124 आजाएगा एक्स कमान कितना यहां से इस दो से भाग हो 62 ओपशन नमबर कौन सा हो गया चार हो गया है सवाल 59아아 51 है नेमन का मान गयात कीजिए यह दे रखा है अब इसको हम value putting से नहीं कर सकते या फिर आप यहाँ पर value put करोगे तो एक तो नहीं रख सकते क्योंकि किदि आप यहाँ पर एक रखते हो तो यहाँ से 0 आएगा option number 2 से और एक यहाँ पर एक रखते हो तो यहाँ से भी 0 आएगा तो हम एक से नहीं रख सकते दो कमान रखना पड़ेगा में 2 रखना पड़ेगा और 2 रखने पर 2 की power 12 करना पड़ेगा यहाँ पर कि यहाँ पर 2 की power 36 करना पड़ेगा तो यह क्या कि थोड़ा लंबा हो जाएगा यह दि हम value रखते हैं तो देखो कैसे हमें basic से करना ज्यादा आसान पड़ेगा अब आप जानते हो क्या जानते हो में मीरे पास क्यूमा a cube plus 1 का cube करना है तो क्या आता है मेरे पास सबसे पहले a plus 1 आ जाता है फिर a square फिर आ जाएगा आपके पास a और फिर आपका 1 का square आ जाता है 1 का square 1 ही होता है इसी प्रकार से a cube minus 1 का cube करना था तो क्या आता है a minus 1 आता है पहले यहाँ पर minus आएगा और यहाँ पर आपका प्लस आएगा ऐसे अब देखो यही value हमें दी गई है देखो a प्लस 1 और यह इसी प्रकार से a माइनस 1 और यह ठीक है एक तो यह वाला है दोनों और एक यह वाला है तो आपका एक तो बन जाएगा a q प्लस 1 और यहाँ पर 1 माइनस a है तो यह आपका एक बन जाएगा 1 माइनस a q इस प्रकार से फिर एक आए आपका 1 प्लस a की पावर 6 यह है यह बन जाएगे आपके अब देखो इसको मैं आगे पीछे कैसे भी लिख सकता हूँ यह फिर मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ 1 प्लस a q मगर माइनस वाले को ऐसे नहीं लिख सकते हूँ अब देखो यह हो गया आपका a प्लस b a माइनस b तो दोनों क्या हो जाएंगे a सकेर माइनस b सकेर यानि 1 का सकेर 1 होगा माइनस इसकी पावर 6 आ जाएगी किसी प्रकार यह आपकी पावर 6 है वापस से यह a माइनस b, a प्लस b तो 1 माइनस a की पावर 12 आ जाएगा यह हो जाएग आपका option नमबर 4 question नमबर 52 abs 52 अब देखो हमें निकालना इनका SCF लेकिन संख्याएं क्या है हमारी दसंबलब के अंदर आगई तो दसंबलब के अंदर SCF निकालना हमें नहीं आता है लेकिन हमने सीख रखा यहाँ से पहले yadhi संख्याएं भिन के रूप में तो उसका SCF हमने लिकाला है तो हम इनको क्या करेंगे भिन में चैंज कर लेंगे कैसे करोगे पॉइंट हटाया तो नीचे कितना आ जाएगा 10 आ जाएगा यहाँ पर 45 दे रिखा था पॉइंट हटाओगे तो LCM तो यह हमारा SCF आ जाएगा तो करो ऐसा अब देखो SCF लेने के लिए क्या करते हैं उपर SCF लेना है उपर वाली संख्याओं का में किया कि आ रहाए वह चेक करना है में हमें इसमीं टीनों में इधर निकाल लेते हैं 165 15 का भाग तीनों में जा रहा है इदर से ग्यार आज आएगा इधर बाग दो तो तो यह हो जाएगी, तो हमारे पास यहां से SCF क्या आगए इसका, उपर 15 आगए और नीचे आजाएगा 100, नीचे LCM लिए है उपर SCF लिए है, तो 15 बटे 100, तो हम इसको क्या लिख देंगे, 0.15, 0.15 आगए, तो यह आपका option number 4 आगए, इस प्रकार से, सवाल number 55, एक व्यक्ती ने 4% वार्षिक साधन ब्याज की दर पर, 116 राशी उधार दी, 8 वर्ष के प्रश्चात, प्राप्त ब्याज की राशी, उधार दी गई राशी से 340 कम है, यानि कि जो उसके पास ब्याज आया, वो मूल धन से 340 रुपए कम है, तो उधार दी गई राशी निकाल लिए, उधार दी गई राशी को हम एक्स मान लेते हैं, तो एक्स का, फिर दर 4% है, 8 वर्ष के लिए, साधन ब्याज कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, यह कह रहा है, कि जो मूल धन था, उससे 340 कम आता है, यानि कि इतना ब्याज आता है, तो यह आपका हो जाएगा, यहां से 32 हो जाएगा, 32 इंटु एक्स, और 100 को इधर ले जाते हैं, तो यह 100 एक्स हो जाएगा, यह आपका 3, 4, 0, 00 हो जाएगा इस प्र कितना आ जाएगा ये 5 वार भाग जाएगा 500 आ जाएगा इनकी जो राशी थी स्टार्टिंग में वो कितनी थी X थी हमारी और X का मान 500 आया तो option number 3 हो गया है सवाल number 70 एक आदमी ने 30,000 की राशी का एक भाग 10% वार्शिक और सेस भाग 8% वार्शिक साधन ब्याज की दर पर उधार दिया तीन वर्स के बाद उसे ब्याज की रूप में कुल इतना प्राप्त हुआ तो 10% वार्शिक दर पर उधार दी गई राशी निकाल लिए 30,000 की राशी थी एक भाग उसने दो भागों में उसको राशी को तोड लिया एक भाग को 10% पर उधार दिया दूसरे को 8% साधन ब्याज पर उधार दिया तो तीन साल पर दोनों से मिलाकर कुल ब्याज इतना आया 8,280 तो वो पूछ रहा है कि 10% पर उसने कितनी राशी पूछी गई है अब देखो 10% और ये 8%, इस प्रकार से दिरक है है मैं एसे मान लूँ कि पूरी की पूरी राशी दोनों में से छोटी कौन से यह 10% है यह 8% 8% तो मैं इसे मान लोगी पूरी की पूरी राश्य यह दिया 8% पर उधार दी जाती तो कितना ब्याज आता तो 30,000 का हम सबसे पहले 8% निकाल देते हैं 30% का 30,000 का 8% निकाल देते हैं तो 8,000 निकालो गया यह ब्याज आ जाएगा यहां से 2,0 से 2,0 कट जाएगा 3 ती है 9 और 9,8 है 72 और पीछे 2,0 यानि कि 3 साल का 8% से कुल टोटल ब्याज कुल टोटल राश्य पर कुल टोटल ब्याज 72 सु आया है इतना है लेकिन यहां पर हमारे पास ब्याज कितना है 8,280 तो कितना अधिक आया 8,280 घटाते हो तो यह आपको आ ज कितना 2% अधिक है तो यह 2% ब्याज की वज़े से 1080 आया है 2% ब्याज की वज़े से कितना है 1080 तो देखो पहली वाली जो राशी थी ठीक है उसी पे तो यह ब्याज आया है क्योंकि 10% वहीं पे तो है जो पहली वाली राशी थी तो 2% की वेल्यू आपके पास आ चुकी है 2% क की दो साल की 2% की तीन साल के लिए यानि की टोटल 6% हो गया और 6% की वेल्यू आपके पास इतनी आ चुकी है तो आप मूलधन निकाल सकते हो मूलधन कितना होता है 100% होता है तो एक परसेंट की वेल्यू यहां से निकालोगे 6 का भाग दोगे 6 कम 6 6 8 48 0 180 आ जाएगा तो 100% की वेल्यू कितनी आ जाएगी 18,000 रुपए तो यह आपकी पर्थम वाली राशी आ चुकी है क्योंकि यह जो 2% ब्यास था जो 1080 है यह जो 10% यानि 2% जो अधिक है पहली वाली राशी पर उस से आया था इसलिए जो यह 100% आया है यह वह पहली वाली राशी का 100% यानि कु 12,000 हो गई option number 2 हो गया तो एक तरीका तो यह है दूसरा तरीका क्या है आप x plus y दो भागों में तोड लिया हमने 30,000 को इस परकार से कर दिया उसके बाद में x को वह 10% पर देता है ठीक है तो आ गया नीचे y को वह 8% पर देता है तो आ गया नीचे कितने साल के लिए देते है तीन साल के लिए तो दोनों को टोटल तीन से multiply कर दिया और यहाँ पर आपका ब्याज कितना आता है 8,000 8,280 आ जाता है अब यहां से 100 common आ जाएगा 3 को भी उधर ले जाएंगे बचे का हमारे पास हम कहेंगे हमारे पास बच जाएगा 10 x plus 8 y बराबर 8,280 इधर 100 से और multiply कर द जाए गए 3 से यह आप भाग देते हूँ 3 एकम 3,3 दूनी 6 और 6 आ गया उसके बाद में 3,721 और 3,18 इतना आ जाएगा यानि कि 10 x plus 8 y की value आपके पास कितनी आ गए 2,7,6,0,00 इतना आ गया और जबकि पहली वाली जो x plus y 30 हजा रहे उसको मैं यह दि दोनों साइड इसको यह हम दोनों साइड कि हमें निकालना एक्स कमान हम y को गयब करने कोशिश करते यानि कि 8 से multiply कर देते दोनों साइड तो इधर भी 8 से multiply होगा तो कितना आ जाएगा यह 8 x आ जाएगा यह 8 y आ जाएगा और इधर आपका 24000 कितना आ जाएगा अब यदि हम इनको घटाएं तो यह घट जाएगा यह भी घटेगा यह भी घटेगा तो इनको घटाने पर यहां पर यह तो आता 18000 आ जाएगा यह आ जाएगा ऑप्शन नमबर दो आ गया क्योंकि एक्स हमारी क्या थी पहली राशी वाई हमारी दूसरी राशी एक्स का मान आ गया सवाल नमबर 71 यह आपको दे रखा है और इसका मान पूछा गया है तो हम जानते हैं देखो एक चीज हम जानते हैं क्य जब आपके पास कब होता है हम कहेंगे जब a plus b plus c ब्रावर 0 होता है a plus b plus c ब्रावर 0 होता है तो a q plus b q plus c q ब्रावर 3 abc होता है तो यह हम यहाँ पर लगाने वाले हैं तो देखो अब हमारे पास तीन राशियां दे रखिए तो पहली राशिया आपकी क्या हो गई है x बटे a दूसरी y बटे b, तीसरी z बटे c यह हो गई है यहाँ से अब हम x बटे a निकाल लेते हैं पहले option से यहाँ से देखो आप x बटे a कमान निकालो क्या आजाएगा आपका x बटे a निकालते हो b minus c आजाएगा फिर आप y बटे b निकालते हो तो क्या आजाएगा आपका c minus a आजाएगा फिर Z निकालते हो तो क्या आजाएगा आपका C A माइनस B ये हो जाएगा C नीचे आजाएगा इस प्रकार से अब आप इन तीनों को जोड़ की देख लो सबसे पहले X बटे B और Y बटे C और Z बटे C ये 0 आना चाहिए यानि कि B माइनस C प्लस C माइनस A प्लस A माइनस B ये कटेंगे और 0 आजाएगा तो हम कह सकते हैं ये हम कर सकते हैं क्या कह सकते हैं इन तीनों का गुननफल इनका मान कितना दे रखे आपको इन तिनों का गुनन फल तो यानि यी 3 into 3 into x बटे a y बटे b और z बटे c इस प्रकार से आगया तो यह आपका आगया मान तो कौन सा हो जाएगा option number option number 1 हो जाएगा यहाँ value putting से भी कर सकते हो जैसे आप मान लो कि यहाँ पर abc की value आप 111 मान लो तो x का मान 0 आ जाएगा y का मान 0 आ जाएगा जैड का मान 0 आ जाएगा अब यहां से भी 0 आ जाएगा 0 plus 0 प्लस 0 तो 0 आ रहा है है यहाँ पर आप देखो किस option से यह 0 हो गया यह 0 हो गया यह 0 हो गया तीनो 0 हो गया अब किस option से आप का मान 0 आ रहे है तो यह दि यहाँ पर x का मान इतना यह था 0 जीरो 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 नहीं रख सकते हमें कुछ और रखना पड़ेगा 1 रख दो 1 तो रख दिया था तो देखो इस प्रकास से हो गया option आपको चेक करना पड़ेगा आगे बढ़ते हैं सवाल नमबर 85 की तरफ वैं चोटी से चोटी पॉर्ण वर्ग संख्या ग्याद कीजिए जिसका एक गुननखंड इतना है वैट चोटी से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या ज्याद कीजिए जिसका एक गुननखंड इतना है अब देखो हमें संख्या को वर्ग बनाना है एक गुननखंड आपको दे रखाए सबसे पहले इसके अभाज्य टुक्डे कर लो आप तो जब इसके अंदर हम अभाज्य टु 20 किसा जगा वापस पांच का भाग जाले गा पांच का बाच यक या कुझा एक guessing 25 यह अब बाच रुक्त अपने जडरा साथ तुकड़े तो यह फैसा नहीं पांस पावर दो है साथ की पावर को है । और तीन की पावर एक है । अब कि पूर्ड वर्ग बनाने के लिए हमें एक 3 से jąर multiply करनापड़ी एक 3 से होर मल्टिप्लाइ करना पड़rijk तो इसके बाद में क्या हो जाएगा पांच का square हो जाएगा, साथ का square हो जाएगा और तीन का square हो जाएगा कितना क्या, एक 3 से power, देखो वर्ग बनाने के लिए हमें सम power होनी चाहिए, सभी power sum होनी चाहिए अब हमारे पास सम power हो गई है तो इन दिनों को आप इदी multiply कर लेते हो इन सब को multiply कर लेते हो, तो वो संख्या हमारी पूर्ण वर गए, तो हमें किस से multiply करना पड़ा, किवले एक तीन से हो, तो हमारे पास इतना दो था ही पहले से, किवले एक तीन से multiply करना पड़ा, तो इससे multiply करोगे, आपकी संख्या आ जाएगी, जो option number 2 दे रहा है, आपको करते से option number 2 हो जाएगा, तो shift 1 complete, shift 2 का पहला सवाल, question number 6, एक दुकानदार ने एक electric blade, तीन से एक बटे 2% की हानी पर बेचा, इतने पर बेचा हानी पर, यदि उसने इसे 172.5 अधिक मुले पर बेचा होता, तो उसे 8% का लाव होता, 8% का लाव होता, और 13% का लाव कमानी के लिए उसे, इसे किस मुले पर बेचना चाहिए, एक दुकानदार ने electric blade, तीन से एक बटे 2% की हानी पर बेचा, यदि उसने इसे 172.5 अधिक मुले में बेचा होता, तो उसे 8% का लाव होता, तो 13% का लाव कमानी के लिए उसे किस में, अब देखो, 100 रुपए की चीज है, मान लिया कि 100 रुपए स्टार्टिंग, कितने की हानी खाई उसने, 3.5 रुपए की हानी खाई, यानि की 3.5 की यदि हानी हुई है, और इसके बाद में, कितना हो जाएगा, यह आपकी हानी हुई है, तो हम कहाई देंगे, 96.5 हो जाएगा, कितना परसेंट हो जाएगा, विक्रेमुले, अब वो कह रहा है कि, एक सो पहतर, पॉइंट 5 रुपए अधिक में बेचा होता, तो उसे 8 परसेंट का लाव होता, तो कुरेमुले तो 100 ही रहने वाल है, अब क्या हुआ हुआ, यह तो हानी थी, अब क्या आठ रुपए का लाव हुआ, और इस प्रकार से मुले कितना हो जाएगा, 108 परसेंट में बेचा है, इन दोनों के बीच का अंतर उसने दे रखा है, कितना अधिक में बेचा, 172.5 अधिक में बेचा, 172.5 अधिक में बेचा, जब आप इन दोनों को घटाते हो, कितना आ जाएगा आपका, आठ और 3.5 को जोड़ लो, उतना ही आएगा, तो हम कह सकते हैं, 8, 11, 11.5, यानि कि 11.5 जो है, परसेंट बोल दो, 11.5% की वेल्यू, एक्चुल में कितनी है, 172.5 दे रखे आपको, एक की वेल्यू, कितनी है, एक परसेंट की वेल्यू, 112.5 बटे 11.5, तो पॉइंट से पॉइंट काट देते हैं इस परकार से, और हमें, क्या निकालना है, 13% का लाब कमाने के लिए, उसे, इसे किस मुल्ये पर बेचना पड़ेगा, लाब कितना, 13% का, तो कितने में बेचना पड़ेगा, 113 में बेचना पड़ेगा, 113% की वेल्यू निकाल दो, पहले तो साथ वार फिर पांच वार पिचित्तर आ जाएगा पिचित्तर पांच से कितनी वार जाएगा यह आपका 15 वार चला जाएगा तो 15 आ गया अब आपको 113 को 15 से मल्टिप्लाई करना है 15 तिये 45 का 5 आ जाएगा 4 आई हांसल 15 और 4 उननिस एक आई हांसल 15 और 16 विच्चान में रुपए यह आपका विक्रे मुल्य आ गया है जब 13 परसेंट लाप पर बेजता है उप्शन नमबर दूख सवाल नमबर 12 निम्लिखित को हल किये एक्स माइनस वन अपॉन एक्स बराबर थी दिरख इस का माण निकालना आपको हमिए पता है कि यह यह बराबर क क्यों होता है फो यह आपका हो जाता है K QP plus 3K, यहां पर minus है, minus है तो निकालना इस प्रकार से, plus होता, तो यहां सवाल में, जो हमारा formula है, उसमें minus होता, यहां plus होता, तो minus है, minus है तो plus हाएगा, तो K का मान 3 दे रखा है, 3 का cube करोगे तो 27 हो जाता है, यह आपका no हो जाएगा, दोनों को जोड़ोगे तो 36 आपका आंसर आ गया, option नमबर 2 होगे सवाल नमबर 21, alpha प्लस बीटा प्लस गामा ब्राबर 0 दे रखा है, इसका मान आपको ग्याद करना है ये ब्राबर आपको 0 दे रखा है, ठीक है अब देखो, ये 0 दे रखा है, इसका मतलब क्या है इसका मतलब हम कह सकते हैं, ये alpha क्यूब प्लस बीटा क्यूब प्लस गामा क्यूब बराबर 3, 3 alpha पीटा गामा के बराबर हो जाएंगे ठीक है, ये 0 है तो ये इसके बराबर हो जाएगा, थोड़ी देर पहले हमने सवाल में ये भी बात करी थी, ये हो जाएगा अब देखो, अब हम यहाँ से क्या कर सकते हैं अब सबसे पहले जो आपको दिया गया है, उसका LCM लोगद, इसका हम LCM लेते हैं LCM लोगे तो क्या आजाएगा आपके पास, alpha, beta, gamma आजाएगा यहाँ पर alpha cube आजाएगा यहाँ पर आपका beta cube आजाएगा यहाँ पर आपका gamma cube आजाएगा अब alpha cube, beta cube, gamma cube के जिगा आप क्या लिख सकते हो 3 alpha, beta, gamma यह लिख सकते हो और नीचे alpha, beta, gamma है alpha, beta, gamma से alpha, beta, gamma कट जाएगा कितना आएगा तीन आएगा option number कौन सा हो गए चार हो गए बाकी आप यहाँ पर option रख सकते हो जैसे कि मैं इसकी value 2 रखतूं इसकी value minus 1 रखतूं इसकी value minus 1 रखतूं बरावर 0 के आएगा यह value आप यहाँ पर put करोगे तो उससे भी आप command 3 आजाएगा ऐसे भी कर सकते हो आप सवाल number 25 कि एक आयताकार box की विमाएं इस प्रकार से दे रखिए आपको तो box के अंदर रखी जा सकने वाली छड़ी की अधिक्तम लंबाई याद कीजिए यह उसकी लंबाई हो गई है यह उसकी चोड़ाई हो गई है यह उसकी उसकी हो गाई हो गई है तो हम जानते हैं कि जो आईताकार गनाब के आखार का जो box है उसका विकर्ण कितना हो जाएगा विकर्ण क्या होता है अंडुरूट लंबाई का square plus चोड़ाई का square plus उनचाई का square वेल्यू रखो 15 का square करोगे फिर आप 8 का स्क्वेर करोगे और फिर 6 का स्क्वेर करोगे और उनका अंडूट यह आपका 225 आता है यह आपका 64 आता है यह आपका 36 आता है इन सब को जोड़ोगे यह आपका 10 हो गया 325 हो गया अब 325 के आप टुकडे करोगे तो 25 और 13 हो जाएंगे क्या हो जाएंगे केक तो आपका हो जाएगा 25 हो जाएगा एक 13 हो जाएगा तो यहां 25 का वर्गमूल तो पांच हो जाता है और तेरा का अंडूट 13 रह जाएगा यह आपका उप्शन नमबर 2 हो गया सवाल नमबर 36 जब एक धन पूर्णा के को 18 से विभाजित किया जाता है तो 9 सेस बसता है हमें ऐसे दिया गया है कि देखो सबसे पहले ऐसे निख लो के को 18 से विभाजित किया तो सेस फल कितना बचा 9 सेस बच गया अब हमें बागफल नहीं दिए गया है तो बागफल को मैं X मान लेता हूं, तो यहां से मेरी equation क्या बनी, कि K बराबर हो जाता है, इन दोनों को multiply कर देते हैं, 18X, और उसके अंदर 6 फल को जोड देते हैं, तो K का मान बराबर इतना आ गया, अब वो कह रहा है कि यदि इसको मैं 6 से विभाजित करता हूं, तो कितना से इस बसता है, तो आप 6 से विभाजित करो इसको, K को यदि 6 से विभाजित किया गया है, यानि कि 18X प्लस 9 को 6 से विभाजित किया है, अब आपको 18X को भी करना है, और 9 को 6 से विभाजित करना है, तो इसमें तो भाग चला जाता है, 3X वार पूरा पूरा, लेकिन इसमें कितनी वार गया, 3 103 वार गया है Cassi क्यों कि ये तो पूरा पूरा बहाक कुई सेस्च नहीं बचरिफा में जहि सेस्च करивает इसमें भाग जायेगा एकवर जायेगाermaid धर कितना बच जायेगा तीन बच जैगाथ सेस्ज कितना बचांए तीन बच गया क्योंकि इसमें से तीन सेस बचा है ऑप्शन नमबर कौन सा हो जाएगा एक हो जाएगा सवाल नमबर 43 ऑनरूट 40 का मान यह दे रखैं तो हमें इसका मान निकालना है तो यहां पर हम अनरूट 40 की कोशिश करेंगे इसके लिए आप क्या करोगे उपर नूर नीचे मैं अंडूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू कर लेना कि option नमबर एक आएगा सवाल नमबर 44 एक आयताकार कालीन का छेत्रफल इतना दे रखा है परिमाप इतना दे रखा है विकंड की लंबाई क्यात करती है देखो जब भी आपको छेत्रफल दे परिमाप दे और विकंड ये तीनों चीजें दे सवाल के अंदर तो आप क बढ़ा है कि a plus b का होल स्क्वाइर बराबर क्या होता है a September 3 geben यहाँ पर जो यChrीर संख्या है यह परिमाप को दिनोट करती है कि जो संख्या है यह छेत्रफल को दिनोट करती और यह जो संक्या है विकरन को डिनोट करती है, आप कहोगे कैसी? तो देखो, हम बात करते हैं, कि परिमाप क्या होता है आयत का, यदि लंबाई A है और चोडाई B है, तो हम कहेंगे 2 A प्लस B हमारा क्या है? परिमाप है, परिमाप है यह, ठीक है, तो देखो, यहाँ पर भी तो a-plus-b दे रखा है आपको, तो a-plus-b का मान आप यहां से निकाल सकते हैं, हम रखेंगे 2 a-plus-b परिमाप आपको कितना दे रखा है? देखो ये तो परिमाप की बात हो गए, 6-10 की भी बात कर लेते हैं, 6-10 क्या होता है, into b होता है, खेतर फर्ड, तो यह देखो यहाँ पर मिल रहा आपको a b तो यह वाली जो terms है यह छेतरफल को denote कर रही है और विकर्ण क्या होता है यह दि बुजा a और b है तो विकर्ण आपका हो जाता है under root a square plus b square तो यह यहाँ यहाँ पर मिल रहा है a square plus b square तो इस प्रकार से यह परिमाब को denote करता है यह विकर्ण को करता है यह छेतरफल को denote करता है तो हम यहाँ से 2 a plus b परिमाब था कितना दे रहा आपको 62 दे रहा है तो a plus b के value निकाल सकते है कितनी हो जाएगी 31 हो जाएगी एक value find कर लिए चेतरफल a b है यह आपको 686 दे रहा है अमारे formula में 2 a b चाहिए तो आप 2 से और multiply कर दोगे तो कितना हो जाएगा 336 हो जाएगा यह होगे अब हमें निकालना है विकर्ण विकर्ण हमें निकालना है तो देखो विकर्ण का square आएगा हमारे पास उस conduit कर देंगे अब आपको यह value put करनी है उपर equation में value putting से value put कर रहे हो 31 का square होता है 931 931 होता है यह 961 होता है 961 961 आगे यह आपका a square प्लस b square यानि कि इसके जिगए हम विकर्ण का square लिख देते हैं विकर्ण का square साथ में आपको क्या दिया है 336 विकर्ण का square बराबर क्या आजाएगा 961 माइनस 336 यह आप यदि घटाते हो तो एक तो आपका 5 आजाएगा यहाँ यह 4 हो गया तो यहाँ से यह 2 आजाएगा और लाश में 6 आजाएगा तो यह विकर्ण का square कितना आ चुका है आपके पास 625 आ चुका है तो विकर्ण कितना हो जाएगा दोनों साइड अंडूट ले लू निकी विकर्ण की बात की जाए तो विकर्ण कितना हो जाएगा अंडूट लिया तो 625 का कितना आ जाएगा 35 हा जाएगा option number कौन सा option number 2 हो गया सवाल number 45 x बराबर ये दे रखे आपको इसका मान गयाद करना है तो सबसे पहले आपको ये जो दे रखा है ये किसका square बन जाता है ये आपका x square हो गया इसको ये दिए हम तोड़ दें इस प्रकार से 2 into 2 into x हो गया और ये 2 का square हो गया तो हम कहा देंगे यहाँ पर minus दे रखा है minus तो हम कहा देंगे x minus 2 का whole square हो गया ये x का मान आपको दे रखा है मान रख तो x का इसके अंदर तो 2 plus under root 2 minus 2 इस पूरे का whole square करना है तो under root 2 से 2 कट गया under root 2 का whole square करना है तो कितना हो जाएगा यह दो हो जाएगा option number 1 सवाल number 56 एक कार के मुल्य में पर्ती वर्स 12% की दर से अव मूलन होता है यानि कि उसका मुल्य हास होता है मुल्य गिरता है किसी वस्तू का कार का इसका वर्तमान मुल्य इतना दे रिखा है तो पहले साल कितना हो गया एक साल बाद कितना हो गया बारा गिर गया यानि 88% हो गया फिर जो मुल्य बचा आया उसका 80% आएगा दूसरे साल इतना और यह आपको दे रिखा है 7,000 7,74,400 इतना दे रिखा है अब एक साइड रखो आप 774400 नीचे 88 इंटू 88 और इधर आजाएगा 100 इंटू 100 यह आगया अब आपको इनकी सॉल्व करना है 11 से यह दिखाटते हो तो 8 वार जाएगा यह कितनी वार जाएगा 11 से 11 से यह 7,0,4, 00, इतना जाएगा इतना चला जाएगा अब इसके अंदर आप फिर 11 से यह दिखाटते हो तो यह 8 वार जाएगा इसको यह दिखाटते होगे तो कितनी वार जाएगा 6 वार जाएगा 4 वार जाएगा 00, इतना जाएगा 88 चोंसट तो यह आपका 100 वार चला जाएगा यानि कि मान हमारा क्या आया 2,0 यह, 2,0 यह और दो जीरो यह तो यह आपका आगया है दस लाग था स्टार्टिंग के अंदर उसका मुल्य ऑप्शन नमबर तीन होगी सवाल नमबर साथ एक तिरबुज की दो बुजाओं का माप करम से आपको 10 cm और 8 cm है तिरबुज का 6 तरफल इतना दे रखा है तीसरी बुजा की लंब एस माइनस एस माइनस पी एस माइनस सी ये किसके बरावर होता है शेतरफल का फॉर्मला यह होता है यह आपको देरखा है 16 जहां पर एबी सी हमारी बुजाओं की लंबाई है ये ए हो गया है ये बी हो गया है और सी को हम एक्स मान लेते हैं एस क्या होता है एस यहां पर होता है जो बुजाओं की लंबाई है ए प्लस बी प्लस सी उनको जोड का योग का अधा 10 और ये 18 हो जाएंगे ये x हो गया बटे 2 इतना आ जाएगा ये हमारा एस कमान अब आपको ये value यहां पर put करनी है रखोगे तो कितना आ जाएगा सबसे पहले 18 प्लस x by 2 ये हो गया फिर 18 प्लस x by 2 माइनस एक कमान कितना देर रखा है प्लस x by 2 माइनस 8 करना है और फिर 18 प्लस x by 2 माइनस x करना है और ये आपका 16 अन्रोट 6 के बराबर है 16-6 के बराबर है, अब आपको क्या करना है, यह तो आपका 18 प्लस, सारे जितने भी नीचे 2-2 है, उनको बाहर लोगे आप, तो कितना बचेगा केवल 1 upon 4 बाहर आएगा, जब बाहर लिया, तो हमने LCM भी लेना पड़ा, कुछ संख्याओं का, यहां तो 18 प्लस एक्स बचा, यहां पर LCM लिया, तो यह 20 हो जाएगा, 20 में से 18 जाएगा, तो X-2 आ जाएगा, यहां यह 16 हो गया है, यहां कि X-2 आ गया है, और यहां पर यह 2X, यहां कि 18-X आ चुका है, बाहर आपका 16-6, इस 4 को मैं उधर ले जाता हूँ, और अंदर मेरे पास अब क्या बच जाएगा, एक तो आपके पास आएगा, 18 का स्क्वेर, 18 का स्क्वेर, यानि कि 324-X स्क्वेर, एक आपका हो जाएगा, X स्क्वेर माइनस 4, यह 2 आ जाएगे, यह 4 को उधर ले गए तो यह 64-6 बन जाएगा, यह हो गया है, अब आपको option से value पूट करके देखनी पड़ेगी, पहले पहला option रखना पड़ेगा, फिर तीसरा option रखोगे, जो option satisfy करेगा, यह आप इसको open करने बैट करेगे, कि दोनों साइड square करूँ और उसके बाद मैं X square की दिविगाद समिकन बन जाएगे, और उसको solve करेगे, तो वो काफी लंबा हो जाएगा, तो इसके बाद में यही सबसे सही तरीका है, कि आप option पे छे, साथ, दस, बारा, तेरा ये का मद्ध्य विचलन, मीन डेविएशन बताना है हमको, तो आपकी संख्याएं क्या है, हमने माना, XI है हमारी संख्याएं, XI, क्या-क्या दे रखा है, 6 दे रखा है, 7 दे रखा है, 10 दे रखा है, 12 दे रखा है, 13 दे रखा है, 4 दे रखा है, 8 दे रखा है, और ये भी 12 दे रखा है, इस प्रकार से हमारी संख्याई है, तो हमें निकालना है, XI-X, तो इसके लिए X बार निकालना पड़ेगा, जो कि म 20 हो जाएगा और यहां से आप का कि यहांपका कि वारह और आठप 20 हो जाएगा उसके बाद में 6 और 4 यह 10 हो गए 20 और 20 चालिस और 40 और यह 60 हो गए 50 और 12 बहतर हो गए 50 और नंबर ओसंख का है कितना एक दो थीन चार पांट से फांट से करो गहता है नो आगया इंको हटा देतें वपस हो जाआ गया एक से यह हमारा नो निकालोगे तो यह आप California , आजएगा के माइनस तीन यापका माइनस दो आ जाएगा यह वन आ जाएगा है कि आपका तो है कि वन यहां से तीन आ जाएगा इतना मान आ जाएगा हमें क्या करना है इनका मान यह माइनस में नहीं लेना है प्लस में लेना है इसका मान हम प्लस की बात करें मोड की बात करें हमें इसका क्या लेना है मोड लेना है मोड का मतलब प्लस इसको प्लस लोगे इसको प्लस लेलो इसको प्लस लेलो और इसको प्लस लेलो मोड का मत तो अब माध्य विचलन क्या हो जाएगा इन सब का योग बटे नंबर ओप संख्य हैं इन सब का यदि आप योग करते हो कितना आता है इनका योग यह आपका 5 हो जाएगा 6 हो गया और 6 और 3 9 9, 4, 13, 13 और 5, 18 18 और यह कितना आया था 18 और 1 इसको प्लस आये 18 और 19, 19 और 3, 22 तो यह आपका उपर आएगा इनका योग और नीचे नंबर ओफ संख्या तो यह आपका 22 आ चुका है और नीचे 9 आ गया है इनको आप यह भाग देते हो सबसे पहले 2 आ जाएगा 18 आ जाएगा फिर बचा आपका 4 भाग नहीं जा रहा पॉइंट लगाया 18, 18, 24 आना चाहिए कहां गलती हो गई देखो 5 और 1, 6 हो गया 6 और 3, 9 हो गया 9 और 4, 13 हो गया 13 और 5, 18 हो गया 18 और 4, 22 होता है तो गलती कहां हो गई यह 6 है, यह 7 है, यह 10 है, यह 12 है, 13 है, 4 है, 8 है गटाया तो 3 आया, 2 आया, 9 में से, 1 आया, यह 3 आया, यह 4 आया, यह 5 आ गया, 1 आ गया, 3 आ गया हम, एक्स माइनस एक्स पार, विछलन, पांच और यह 6 और 10 हो गया, 10 और 3, 13, 13 और 5, 18, 18 और 4, 22, तो 22 बटे 9 ही आ रहे हैं, जब आब इसको भाग दोगे, तो यह 18 आ गया, 18 में से, अब कितना बचा मारे पास, 4 बचा, तो 4 से तो यह 36, 4 वार ही जाएगा, 4 वार, 36 आ जाएगा, फिर वापस से 4, तो देखो, यहां पे कुछ गल्ती हो रही है, पूरा का पूरा सवाल वापस करना पड़ेगा, तभी गल्ती पकड़ी जाएगी, नहीं तो, मैं पूरा का पूरा फिर से करता हूँ, क्या है, यह सबसे पहले था 6, फिर है 7, फिर आपका 10, फिर आपका 12, उसके बाद में 13, फिर आया 4, फिर आया 8, और फिर आया 12, अब इनका आप जब जोड़ते हो, कितना आ जाएगा, 7 और 13, 20 हो जाएगा, 6 और 4, 10, 30 हो गया, और यह आपका 20, 50 हो गया, 60, 72, यह एक्स बार का मान हमारे पास कितना आ गया, 72 बटे, नमबर अफ संख्या हैं, 3 और 3, 6 और 2, 8, तो 9 आ गया है, तो XI-X बार का मोड हमारे पास निकालना है, 9 में से घटा होगे तो 3, 7 को घटा होगे तो 2, 9 में से यह घटा होगे तो 1 आएगा, यह आपका 9 में से 3 आ जाएगा, 4 आएगा, 9 में से 4 घटा होगे तो 5 आएगा, 9 में से 8 एक, और यह आपका 3 आएगा, अब इनको हमें जोड़ना है यहाँ पे 5 और 1 6 हो गया 6 6 और 3 9 हो गया 9 और 4, 13 13 और 5, 18 18 और 1, 19 19 और 3 देखो या तो सवाल के अंदर गलती है या मैं कहीं पे गलती कट रहा हूँ तो माद्द्य विचलन किस प्रकार से निकालोगे आप इसी प्रकार से सिग्मा एकस आई माइनस एकस बार का योग करना है और नीचे नमबर ओफ संख्या से आपको डिवाइड करना है जितना भी मान आता है वो आपका अंसर आ जाएगा ठीक है तो यहाँ पर योग मेरा 22 आ रहा है नीचे नुँ आ रहा है और जब मैं डिवाइड कर रहा हूँ तो यह नमबर ओफ संख्या है तो ठीक है ना तीन और तीन छै और यह आठ से जाता तो सोला जाता और सोला यहाँ तो आठ हता गहें है तीन और तीन चै और दो आठ स्टीन और तीन चै और डो आठ तो number अंक्या है था यह मारी आठ है ना कि 9 है तो आठ से दिवाइड करना पढ़ेगा number of Sankyya से करना है मैंने क्या कर दिया माद्य से टिवाइड कर रहा था इसको तो इसको आठ से यह आप डिवाइड करते हो तो आठ दूनी 16 हो जाएगा फिर आपके पास 6 बचा भाग नहीं जा रहा पॉइंट फिर आपका साथ 56 फिर चार पांच तो यह आपका अंसर आ गया कौन सा हो जाएगा उप्शन नमबर एक हो जाए है तो देखो एक तो आपके पास मिनार है और एक बिजली का खंबा है तो सबसे पहले आपको यह पता करना है कि मिनार बढ़ी है या खंबा बढ़ा है यह कैसे पता करोगे यहां क्या दिया गया अवनमन कौन और यहां पर भी क्या दिया गया अवनमन कौन यानि कि मिनार से जब हम खंबे की तरफ देखती हैं तो दोनों वार अवनमन कौन का मतलब केवल इतना सा है वैसे तो अवनमन कौन और उन्यन कौन नॉर्मल सवाल में एक होता है वगर जो ये सवाल है ऐसे सवालों में आपको इनका अंतर पता चलेगा क्या कि जब आप मिनार के सिर्ष से देखते हो तो दोनों वार आपको नीचे नीचे देखना पड़ रहे अवनमन कौन का मतलब ये है यदि वो उन्यन करता कहता कि मिनार के सिर्ष से खंबे का उन्यन कौन तो हमें उस टाइम उपर देखना पड़ता यानि कि खंबा उस टाइम बड़ा होता तो यहाँ पर दोनों वार अवनमन अवनमन है कहने का मतलब जो मिनार से खंबे के पैरो को देखता है बाद को देखता है तो भी उसको नीचे देखना पड़ रहा है और जब वो सिर्ष को देखता है तब भी अमनमन कौन यानि कि तब भी उसको नीचे देखना पड़ता है यानि कि मिनार बड़ी है और खंबा हमारा छोटा है यह आ चुकी है सबसे पहली अब वो मिनार के सिर्ष से जब खंबे के पैरो को यानि कि खंबे के बाद को देखता है तो उसका कौन कितने का था 60 degree का और जब मिनार के सिर्ष से खंबे के सिर्ष को देखता है तो उसका आउनमन कौन कितना आ जाता है ये 30 degree है तो बस इस आउनमन से ही आपको पता चलेगा कि खंबा बड़ा है या मिनार बड़ी है आउनमन कौन का मतलब हमें नीचे देखना है पढ़ रहा है उपर से और उन्यन का मतलब है कि नीचे से उपर देखना पढ़ रहा है ये हो गया अब आगे आपके पास 12 मीटर उची मिनार तो मिनार की लंबाई आपको देर किये तो सबसे पहले देखो, उपर वाले छोटे वाले तिरबुझ की बात करते हैं, यहां पर 30 degree दे रखा है, यह कौन पूरा कितने का हो जाएगा, 60 degree हो जाएगा, जब हम उपर वाले तिरबुझ की बात करते हैं, 30 के सामने की बुझा किस अनुपात में होती है, हम कहेंगे ये बुजा 30, तो 30 के सामने की बुजा होती है, एक अनुपात में, इतनी इतनी बुजा, एक हो जाएगी, 60 होगा यह कौन 60 के सामने की बुजा किसन पात में होती है अन्रूट 3 के न्पात में होती यह जितनी है नीचे वाली भी उतनी है अब यह देखो अब बड़े वाले तिरभुज़ पर आ जाओ यह कौन 60 है तो यह वाला कौन आपका कितना हो जाएगा 30 तो 60 के सामने की बुजा अंडूरूट 3 होती है और एक के सामने की 30 के सामने की यह 30 होगा इस वाले कि पुछ की यह दी बात की जाए 30 के सामने की बुजा एक होती है तो एक की वैल्यू आपको कितनी दे रखे अंडूरूट 3 है पहले से तो एक की वैल्यू यह दे अंडूरू कितनी हो गई है, दो हो गई है, इस प्रकार से हमने इसको अनुपात में बांट लिया है, अब खंबे की क्या मिनार की लंबाई, यानि तीन की वैल्यू अब आपको दे रखी है, कितनी, बारा दे रखी है, यह वाली वैल्यू आपको बारा दे रखी है, और आप से खंबे की कि लंबाई पूछिये, खंबे की लंबाई की है, वहाई सवाल कह सूध किया, एक तिर्बुच के परिवर्थ की तिर्जा 9cm है। जबकि इसके अंतरवर्थ की तिर्जाद चार सेंटीमेटर है तो तिर्बुज के परिवर्थ और अंतरवर्थ के किंद्रों की बीच की दूरी ज्याद कीजिए देखो एक तिर्बुज दे रखा है आपको तिर्बुज के परिवर्थ और अंतरवर्थ के केंद्रों की बीच की दूरी का फॉर्मॉला क्या होता है तो यह फॉर्मॉला होता है यह बड़े वाले परिवर्थ की तिर्जा को आर मानते अंतरवर्थ की तिर्जा को थोटे 2 into rr इस प्रकार से हो जाएगा यह फॉर्मला हो जाता है आर स्क्वेर करोगे तो यह कितना हो जाएगा आपका 81 हो जाएगा 2 है आर को मान रखो 9 हो गया यह आपका 4 हो गया 9.36 दुनी 72 यह इक्यासी माइनस 72 तो कितना आ गया इनको घटाने पर यह आजाएगा आपका 9 तो अन्रूट कितना आ गया यह आपका 3 आंसर आ गया ऑक्षन नमबर 2 हो जाएगा तो यह फॉर्मला होता है आप ध्यान रखना कि इसका होता है परिवर्थ और परिवर्थ और अंतय केंद्रों के बीच की दूरी का यह फॉर्मला होता है सवाल नमबर 83 एक संदी बाहुत तिर्बुझ के सिर्ष से इसके आधार पर खींचा गया लंब 12 cm है यानि कि एक संदी बाहुत तिर्बुझ है जिसमें दो इनके बराबर नहीं है इसके सिर्ष से जब हम यहाँ पर लंब डालेंगे तो यह नीचे वाली जो आधार है उसको बराबर बराबर भागों में डिवाइट करेगा इसके लंबाई आपको 12 दे रखिए परिमाप आपको कितना दे रखा है परिमाप तीनों बुझाओं का य 26 दे रख लंब कितना दे रखा है 12 देखो हम इसको किस प्रकार से करेंगे आसानी से करने के लिए देखो अब 12 दिया गया है हमें सबसे पहले यह गोर करना पड़ेगा पांच बारा तेरा हमारा एक ट्रिपलेट होता है कि यह यदि आपको पता है तो आप इस सवाल को आसा तो ये बुजा 5 हो जाएगी, और कर्ण कितना हो जाएगा, इस एक तिर्बुज की बात करने हैं, 13 हो जाएगा, इस परकार से, 5 ये 12 है, तो ये 5 है, इसका मतलब ये 13 है, इस परकार से लगा कर देख रहे हैं वितकम, हमें पता नहीं है, ये हो गया, जाएगा 36 के बराबर, ये आपका 13 प्लस, 13 प्लस 10 करोगे, क्या 36 के बराबर आ रहा है, तो यहाँ से यह आ जाएगा, 26 प्लस 10, 36, यaxی 36 आ रहा है, ये भी 36 यानि, लेप्ट साइट, और राइट, राआट हैंड साइड, और left hand side बराबर तो हम कहेंगे कि ये value हमारी हो सकती है ये ही value होगी तो तिर्बुझ का आप छेतरफल निकालना एकदम आसान है क्या होता है छेतरफल अधार into उन्चाई उन्चाई आपको यहाँ पर दी गई है पहले से अधार आपका कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा और उन्चाई 12 हो गई है आप इसको इदी काटते हो तो ये 6 आ जाएगा यानि कि 60 आपका छेतरफल 60 cm2 आपका छेतरफल आ चुका है option number कौन सा हो जाएगा 4 हो जाएगा सवाल number 84 बगी बात करें 25 महिलाएं एक कारे को 60 दिन में पूरा कर सकती है कारे शुरू होने कि कितने दिन के बाद 5 और महिलाओं 5 और महिलाओं को उनके साथ जुड़ना चाहिए ताकि ये कारे 55 दिन में पूरा हो जाए कितने दिनों के बाद ये पूछा गया तो मान लिया कि स्टार्टिंग में 25 महिलाएं मान लिया कि एकस दिन के बाद उनको जुड़ना पड़ा है जुड़ना पड़ा है 5 और महिलाओं को कितने दिन के बाद एकस दिन के बाद तो एकस दिन तो कितनी महिलाओं ने काम किया 25 महिलाओं ने काम किया उसको हटा दो अब बाकी काम बचा, 60-jes दिन का का म 25 महिलाओं का, 60-sen दिन का का म ये कौन कर रहा है? कौन कर रहा है ये? 5 और महिलाइं आ गई है. 5 और महिलाएं उनके साथ जुड़ गई है. ठीट है. 5 और महिलाएं. और 55 दिन में पूरा करना है. तो यहां पर X दिन का तो काम हो चुका है कितने का काम बचा 55 माइनस X दिन में complete करना है कितनी मैल आएं तीस मैलाओं के द्वारा पांच और मैला है तीस मैलाओं के द्वारा यह हमारी equation बन गई है यहां तक ही आपको जोर आने वाला है, अब तो सवाल एकदम आसान है, क्या करना है, सबसे पहले तो इनको काट लो आपस में, यह 5 आ जाएगा और यह 6 आ जाएगा, यह हो गया है, अब आप इनको multiply करोगे तो यह आपका 300-5x हो चुका है, और यहां पर आपका 5-630, 330-6x हो चुका है, तो यहां पर आपका x बराबर 30 आ गये, x का मान कितना आ चुका है, 30 आ चुका है, यहनि कि 30 दिन के बाद, 30 दिन के बाद, उनको 5 और महिलाओं को जूड़ना पड़ेगा, काम को 55 दिन में complete करने के लिए, तो option number हमारा 2 हो गया, तो दोस्तों यहां पर आज का का के एक और पेपर के साथ, तो दोस्तों इसकी PDF आपको योगेश टेलिग्राम मैच चैनल पर मिल जाएगी, thank you दोस्तों,